दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे realme phone के ऊपर। realme के फ़ोन में वो बहुत सा ऐसा खुफिया सेटिंग है जिसे अगर आप कर लेते हैं तो आपके दोस्त देखकर चौंक जाएंगे, क्योंकि आप इन सेटिंग का यूज़ तो करते हैं लेकिन आपको पता नहीं होता है। बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है जिनका आप डेली लाइफ में यूज करेंगे। तो एक बार वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें अगर आप realme का फ़ोन यूज़ करते हैं, और वीडियो आपको पसंद आएगा वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आपको क्या करना है, आपका realme का फ़ोन है और कोई भी मॉडल है तो आपको क्या करना है, उसकी फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। realme phone की सेटिंग को ओपन कर लेना है। यहाँ पे सेटिंग में आपको एक ऑप्शन दिखेगा एडिशनल सेटिंग, आपको स्क्रॉल कर लेना है और मिलेगा एडिशनल सेटिंग, इसको क्लिक कर लेना है। और यहीं पे मिलेगा आपको गेस्चर एंड मोशन, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिलेगा turn on off torch with volume button. क्या करना है, इसे ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा, जब आपके मोबाइल की स्क्रीन ऑफ होगी यानी आपका मोबाइल लॉक होगा तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की वॉल्यूम बटन के निचले हिस्से को जो है लॉन्ग प्रेस करना है। इससे क्या होगा, जो है टॉर्च ऑन हो जाएगी। और इसे ऑफ करने के लिए, टॉर्च को ऑफ करने के लिए आपको एक बार जो है पावर बटन को दबा देना है। इससे जो है जब आपका मोबाइल जो है ऑफ होगा और टॉर्च आपको यूज़ करना है तो इसे आपको अनलॉक करने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है इजीली जो है वॉल्यूम बटन से ही टॉर्च को जो है जला सकते हैं और पावर बटन दबाकर टॉर्च को बंद कर सकते हैं। और एक सेटिंग आपको मिलता है स्क्रीन ऑफ गेस्चर, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आपको मिलेगा double tap to wake over turn off screen, इसे आपको ऑन कर लेना है। अब इसे ऑन करने से क्या होगा, जब आपके मोबाइल की स्क्रीन लॉक होगी यानी कि लाइट नहीं होगी, पूरी तरीके से आपका मोबाइल लॉक होगा, तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आपको एक उंगली को दो बार टच करना है जल्दी जल्दी। इससे क्या होगा, आपके मोबाइल की स्क्रीन की लाइट जल जाएगी। और अगर आपके फ़ोन में जो है फेस लॉक ऐड होगा तो क्या होगा, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। और अगर आपके फ़ोन में फेस लॉक नहीं ऐड होगा तो अनलॉक नहीं होगा, तो आप पासवर्ड डालकर अनलॉक कर सकते हैं। दूसरी चीज़, जब आप अपने मोबाइल को यूज़ कर रहे होंगे इस प्रकार से होंगे और यहाँ पे जहाँ पे कोई ऐप नहीं है तो वहाँ पे आपको एक फिंगर को दो बार जल्दी जल्दी टच करना है। इससे क्या होगा, आपके मोबाइल का स्क्रीन का जो लाइट है ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपका मोबाइल जो है लॉक हो जाएगा। इससे क्या होगा, इस सेटिंग से इस सेटिंग से आपका जो पावर बटन है इसका यूज़ कम हो जाएगा। इससे आपके पावर बटन को ख़राब होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, क्योंकि पावर बटन में ही होता है जो है फिंगर लॉक यानी फिंगरप्रिंट होता है। इससे क्या होता है, अगर बहुत ही ज़्यादा बार अगर फिंगर का यूज़ करेंगे यानी कि पावर बटन का यूज़ करेंगे तो चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं कि जो है फिंगर ख़राब हो जाएगा, जो है fingerprint सेंसर जो है ख़राब हो जाएगा। इसे अगर आप इस सेटिंग को कर लेते हैं और इसे यूज़ करते हैं तो आपका जो फिंगर सेंसर है इसे ख़राब होने का जो है चांसेस बहुत कम रहता है। और यहाँ पे आपको एक दूसरा सेटिंग मिलता है draw A V to turn ऑन ऑफ टॉर्च, इसे भी आपको ऑन कर लेना। इससे क्या होगा, जब आपके मोबाइल की स्क्रीन लॉक होगी तो अब आपको वॉल्यूम बटन नहीं दबाना, आपको क्या करना है, जो वी बनाना है, जिसे वी यहाँ पे लिखा हुआ है, वी आपको जो है स्क्रीन लॉक पे बनाना है। अब एक एक फिंगर से आपको वी बनाना है, जिसे वी बनाएंगे तो जो है टॉर्च जल जाएगी और फिर दोबारा वी बनाएंगे तो टॉर्च बंद हो जाएगी। इस सेटिंग को आप करेंगे तो इस प्रकार से इसे यूज़ करेंगे। फिर यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा म्यूजिक कंट्रोल, इसे आपको इस प्रकार से ऑन करना है। इसे ऑन करेंगे तो क्या होगा, आपको जो है अपने जब मोबाइल की स्क्रीन आपकी लॉक होगी, यानी कि आपके मोबाइल में कोई भी लाइट नहीं जल रही होगी, तो आपको दो उंगलियों को रखना है स्क्रीन पे और नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। जिसे स्क्रॉल करेंगे तो आपके फ़ोन में म्यूजिक बजना जो है चालू हो जाएगा, गाना बजना शुरू हो जाएगा। उसके बाद जब आपको बंद करना होगा तो आपको साइड की तरफ से वी को बनाना होगा। जिस साइड की तरफ से वी बनाएंगे तो जो है सॉन्ग चेंज हो जाएगा। अगर जब बंद करना होगा तब भी आपको दो उंगलियों को रखकर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा, इससे जो है सॉन्ग बजना बंद हो जाएगा। तो यही दो तीन सेटिंग है screen off gesture, gesture and motion की realme phone की, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हैं, जिनका आप डेली लाइफ में यूज़ करते हैं बट आपको पता नहीं होता है। तो होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पे पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।